पुछने याद में गर आज तमी बाद सवा तिर से चाहे के गुलब शाह का हो जाने दो पुम्रे लखता के किसी आप पे बिस्रा गुआ तर्डे तिर से चाहे के फिरोसा हो तो जाने दो मेरा नाम कुच्सिया पानौन मैं कहां बैदा हुई फिरोसपूर मश्रुकी पंजाब अस्तवाजी हैसियत शादी शुदा बच्चों की दादा चश्मे बतूर तीन बेटे जाती दिल्चस्पी के मशागल लिखना पढ़ना खाना पकाना और सेरोसे याहद फखर का कोई लम्हा जब कोई पोता पोती अस खुद मेरे पास आ जाए मायूसी का कोई लम्हा जब मैं अश्वाक साहब या अपने बच्चों को अपने किसी फेल या कौल सिया जोड़ता करूँ कोई ऐसी कमजोरी जिससे मुझे नदावत मैसूस होती है तो पहर को खाने के बाद एह तमाम से सोना ऐसी कोई खुबी जिस पे मुझे फखर है खुबी मेरे नदीख खराबी ही की माकुस शकल है इसलिए किसी खुबी पे फखर करने का ख्याल ही नहीं आया अपने आप से मेरा पहला सवाज क्या मैं हको को लिबाद अदा करने में काम्याब रही मैं आपसे पुछना चाहती है आपको इस बात का नाज़ा किस वक्त हुआ कब हुआ किस उमर में हुआ या आपने कभ ये पुखता इरादा कर लिया कि मैंने राइटर ही बना है हर इनसान जो कुछ ना कुछ क्रिएटिव काम करता है उसे जिन्दगी में सबसे पहले जिस चीज से दोचार होना पड़ता है वो तनहाई है शखसी तनहाई जिसमें वो फैसला करता है कि मैं अपने बहन भाईयों से मुखतलिफ हूँ मैं अपनी मां से मुखतलिफ हूँ मैं अपने बाप से मुखतलिफ हूँ मैं अपने दोस्तों से मुक्तलिफ हूँ और मेरे राप्ते देर तक नहीं चलते जिसकी वज़ा से वो एक खास किसम के जिसे कहते कोई में चला जाता है जो रेशन का कोई नहीं होता है उसमें जाकर उसे एहसास होने लगता है कि उसे कुछ करना है बहुत जल्द उसे पता नहीं चलता कि मैंने क्या करना है क्या मैंने आइंस्टाइन बनना है कि क्या मैंने फैसाब बनना है क्या मैंने मीरदद बनना है पता नहीं उसे चलता लेकिन वो जो अंदर तनहाई की जैसे मौती बनता है न जी उसकी तनहाई वो चीज तैयार करने लग जाती है कुछ लोगों को अवली जिन्दगी के मुआके भी ऐसे मिलते हैं कि उनको अहसास यह शदीद हो जाता है और वो बहुत जल्दी इस नतीजे पे पहुंच जाते हैं कि अब मुझे मैथमेटिशन बनना है लेकिन कुछ काम ऐसे होते हैं मिसूच जिनका पता आखरी वक्त तक नहीं पता चलता है कि मैंने यही काम करना था और मैं इसी काम के लिए आया हूँ उन में से एक फर्द मैं भी हूँ मुझे आज तक पता नहीं चला कि मेरी जिन्दगी का मकसद खयात क्या है और मैं यहाँ किस लिए आई हूँ क्या मुझे बच्चे पालने है क्या मुझे शोहर की अतात या उसकी महबद में गिरिफतार रहना है हर तरीक से یा मुझे यह करना है कि मुझे लिखना है इसी लिए आपने अपको तलाश करने के लिए अपने आप को जानने के लिए पिछले ये दस साल बड़ी मुशक्कत में बसर किये हैं कि मुझे अपनी जिन्दगी का असली मफहूम पता चल जाए लेकिन जो आपका सवाल है जो इसकी क्रॉलरी है चोटी सी इस बात का मुझे पांच्वी जमात में एसास हो गया था कोई ऐसा काम है जो नहीं किया मेरी कोशिश होती है मैं बवर्चन बन जाओं मेरी कोशिश होती है मैं दर्जी बन जाओं मेरी कोशिश होती है मैं नर्स बन जाओं बड़ी डॉक्टर बन जाओं ये सारी मचलियां जिस तरह पत्थर चाटके वापस आती हैं हर बार मुझे इसी जोली में डाल देते हैं कि तुम लिखा करो अब मुझे किसी ने चंद दिन में एक खाब बताया कि मुफ्ती जी उन्हें खाब में मिले हैं मुम्तास मुफ्ती और वो कहते हैं कि बानों से कहें कि सेब का दरख सवाए सेब के और कुछ नहीं दे सकता है तुम बाकी सब चीज़ें छोड़ दो और लिखा करो उसमाना गया जब मारत पुक्षे बच्चे की खाटर रोटी चुराता था और जेल जाता था अब अब लोग उकसे बच्चने के लिए मौत से खाफ जदा होकर रोटी नहीं चुराते जोर नहीं बंटे अब तो लोग मापथ की वज़ा से अपने किसी प्यारे की खाश को पुरा करने के लिए जोर बंटे समग लर बंटे खाश बुरी की जाए तो मापथ करने वाला सचा है बरना मापथ जोटी मेरे खाले मैं लिखती सबसे आखिर में हूँ और बहुत कुछ करती हूँ मसलां मैं फजूल मश्वरे देती हूँ जिस पर अगले ने अमल नहीं करना होता है मैं दूसरों की जिन्दियों में दखल दर अंदाजी करती हूँ जो भी गलत है करने से बाज नहीं आती है नहीं करने से बाज नहीं आती है यह इनसान मजबूर होता है इन बातों फिर मैं गलत सलत खाने पकाती हूँ experimental food जी से कहता है वो भी किसी को पसंद नहीं आता लेकिन मैं पकाती रहती हूँ इसके इलावा मैं घर साफ करती रहती हूँ जो साफ नहीं होता क्योंकि हमारे घर में लिखने का अंदाज और पढ़ने का अंदाज बड़ा मुख्तलिफ है बाइस किताब में आपको इदर मिलेंगी चौबीस उदर मिलेंगी यह सफा नहीं हो सकती और छोटी अशिया हमारे घर में इतनी ज्यादा है बड़ी अशिया के निस्पतन कि इस सफाई नहीं हो सकती फिर इसके इलावा मैं कोशिश करती रहती हूँ कि अपने रिष्टेदारों के हकूक अदा करूँ हकूक अलबाद वो मैं कभी अदा नहीं कर सकी साल में एक मरतबा भाई को मिलाए दो साल के बाद दीसरे भाभी को मिलाए और इसको बहुत समझा हलाएं कि यह हकूक अलबाद नहीं है यानि कसीर अलमकासिद होना वो शाय जवेज साब को भी यहीं मसला हो कि जो आत्मी बहुत कुछ करना चाहता है और बहुत कुछ अच्छा करना चाहता है वो कुछ भी अच्छा नहीं कर सकता मेरी यह हालत और आप तो मैंने यह सोच लिया है कि मैं चूंके अच्छा नहीं कर सकती तो कुछ काम मैं छोड़ दूँ तो मैंने टेली विजन को छोड़ दिया है लिखना आप आपने तैय कर लिया है जी आपने किया भी और माशालला नाम भी कमाया लेकिन यह कौन से हस्तिया है जिनको आप थोड़ा से अपने लावा अपने क्रेड़ देंगी नहीं नहीं ज्यादा क्रेड़ दून ही कुछ जाता है देखिए मिजू मेरा एक जाती तोर पर ख्याल है कि जहां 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 सुपोर्ट सिस्टम अच्छा होता है तो सबसे बड़ा क्रेड़ तो मेरे शोहर कर जाता है क्योंकि उन्होंने शुरू में देखा कि ये नालाइक तो जरूर है ये लेकिन कर सकती है ये काम हम उन दिनों में एक रिसाला निकाला करते थे आपको पता होगा दास्तान को रिसाला निकालते थे शुरू शादी के दिन थे गरीबी हमारे पर बहुत थी और हम समझते थे कि शायद रिसाला निकालेंगे दास्तान को इतना सा रिसाला हो था तो उन्होंने मुझे कहा कि जब कोई आथर एपसकॉंडर हो जाए और मजमून नाम भेजे तो महरबानी करके आप एक सूडो नेम स उसके नाम की कहानी लिखके भेज़ दिया करें उन्होंने हमेशा जब घर आना और मुझसे पूछना कि तुमने कितने सफे लिखे ये कभी नहीं पूछा क्या पकाया है हम क्या खाएंगे बच्चा ठीक है नहीं है पहला सवाल मेरी जात का करते थे आज तुमने कितने ती पर अब जो हो सो हो तुमने सच सच पता दे रिकार बेली बना उसका इतना पक्का तेख चूली मुझे पता है तुम फरे पसांद नहीं करती पहले पहले तुम तुची मा अच्छी थी पर फिर सरकंडों से मारे थी नील जुदा पड़ते थे चलत तरे मास में अलगरा जावे थी लग फिर वा इतना रूवे थी इतना रूवे थी इतना रूवे थी के इतना रूवे थी अच्छा दूसरी चीज जो मैं कहूंगी कि मेरी वालदा मेरी मा ने मेरे लिए वो किया है जो हत्यार अब मेरे काम आ रहा है उन्हें मुझे शुरू दिन से कहा था एक तो घर में कभी फसाद ना डालना बाइ डिसकुशन्स तुम्हारा ज्यादा ना बोलना नहीं ज्यादा नहीं बहुत बोलना लेकिन महबत से दूसरे के जूते में उतर के अपने जूते में न खड़े रहना दूसरों के पॉइंट आफ यू को समझने की कुशश करना ये भी गालिबन उन्हें ने मुझे बात में कहा जो पहली बात उन्हें मुझे जिंदगी में सिखाई जब मैं अब दस पारा साल की भी ने हूंगे ति उन मुझे कहती थी ये वकत पाने में ना कर requirements लिस साहया ना करना आप यकीन नहीं करती कि मैं छोटे अमर में भी उन्हें मिझे चर्खाद कातना से खा दिया था तो आप बताए कि वह चीज जो है वो मेरी सबसे ज्यादा फाइदे मेरे ही दूसी चीज़ भी उन्होंने गालब इसी लिए समझाई कि अगर जगड़े में पड़ोगी फसाद में पड़ोगी तो वक्त जाया होगा तो वो भी उसी ही कि एक शाखसाना है तो मैं बड़ी मश्कूर हूँ अब भी मुझे अगर मैं बाहर बैठ कि उसने मिजू एक अजीब काम किया है वो मेरे काम को नहीं समझ दी बिलकुल अनपढ़ है मेरे साथ 30 साल से शुरू दिन में उसने मुझे से पूचा क्या आप जी आप क्या करती है मेज पे क्यूं बैठी रहती है आप लेट जाएं आप मैंने का ये जियोनी बहन ये मैं लिखती हूँ छोटा मोटा तो उस तीस साल में जब भी मैं बवची खाने में जाओंगी तो मुझे पहली बात कहीं आप जी आप ना करें आप जाकर लिखें पढ़ें मैं ये करती हूं घंटे में आजाना देख लेना तो सबसे ज्यादा शुकर गुजारी उसकी क्यूंकि उसने मेरे सुभा का वक्त जो मेरे लिखने का वक्त है मुझे फारेग करके दे दिया हूँ आप चुप चुप हैं हमेशा की तहां ये अटैक अब बहुत जली जली होने लगी हैं आटैक के बावजूद यू लगता है जैसे लंबी लंबी बहुत लंबी होती जा रहे होते हैं आप से पूछना चाहते हैं कि आपके लिए क्रिटिविटी कामल आप कैसे उसको डिस्क्राइब करेंगी आपकी क्या कैफियत होती है और उसके बाद या उसके दोरान एक मुझे शायर मिला था गुमनाम सा शायर औसलो में शायर था उसने बड़ी खुबसूरत इक एक ऐसी चीज़ है जो रोजे क्यामत को अपने दिमाग में बंद कर लेना रोजे क्यामत को कहता है इतनी बड़ी क्यामत होती है दिमाग में कि इनसान उसको दिल और दिमाग में दिल का तो उनके पास तसवर नहीं था मैं दिमाग में रोजे क्यामत को बंद कर लेता और वो मुझे जीने नहीं देती ना मैं रात सो सकता हूँ मैं ना दिन सो सकता हूँ आप ऐसे समझ लीजिए कि जैसे आपने केतली चड़ाई हो पानी की और उसकी स्टीम निकलने का रस्ता बंद कर दें तो जो कुछ पानी पे गुजर रही होती है वो क्रियेटिव आदमी के उपर गुजर रही होती है ये एक इतना अजीब मश्कला है कि जो आम आदमी आपके एर्दी एर्द है उस चीज़ को समझ नहीं सकता आपका मुँ बनावा है आपकी आँखें डराउनी हुई मी है आप चलते फिरते अजीब किसम की आपके शकल से खौफनाख शकल जैसे कहते हैं नो वो बनी मी है दरसल आप कुछ क्रियेट करने के बिलकुल करीब है फिर आप तनहाई जोंडते फिरते हैं तो कहते हैं यह बड़ा सनौब आदमी है मैंने इसे सलाम किया इसने जवाब नहीं दिया दरसल उसे वो आदमी नजर नहीं आया उसे वो शकल पता ही नहीं कि वो मेरे पास से गुजर गई है बाजार में आप अपने थेले भूलाएंगे ज्यादा पैसे दे दे देंगे या ज्यादा पैसे ले आएंगे वो लोग नहीं समझेंगे कि ये इस वकत कुछ और किसी और जगाबे हैं और किसी और काम में मश्गूल है तो सब क्रियेटिव आर्टिस्ट अंदर की एक तहल का खेस जिंदगी बसर कर रहे होते हैं जैसे बहुत सारी चीजें मिली हुई हो नो सौट आउट करनी है और आपको सफर पे जाने में आदा घंटा हो और पैकिंग उसी में करनी है तो ये स्कैफियेट से जब उन निकलता है तो वो क्रियेटिविटी पे खुश नहीं होता है वो उस अजाब से निकलने पे खुश होता है यूट मैं पहुत मैं सोचती हूँ कि लिखने वालों से मुझे दिल चाहता है पूछने के लिए काओना अवसी नहीं लात है इस देखेए आपने बड़ी अच्छी से बात कहाने इस लिए जवाब यह 5 तर्मुजो zu Lucky अधन मिसाल लीजाए अगर उसका बीज अच्छा होगा और वो रेतिली जमीन पर अच्छे मौसम में अच्छी तरह आँ डाला जाएगा तो अंदर से यकीना सुर्ख निकलेगा अगर उसको गिली मिटी पे डाल दिया जाए और उसका बीज भी अच्छा ना हो तो गालिबन जब आप उसे काटेंगी तो उस सफेद निकलेगा ऐसे ही क्रियेटिव आर्टिस्ट की मिसाल है अगर उसके अंदर पोटेंशल मौजूद है कुवत तखलीक मौजूद है और वो इसी काम के लिए बनाया गया है तो अगर उसको मौजूद यात अच्छे मेरे असर आ जाएं किसी वक्त पर अच्छा साथी मिल जाएं किसी वक्त पर अच्छा उस्ताद मिल जाएं तो आप देखेंगे कि उसका काम बहुत ही अच्छा हो जाता है लेकिन एक शखस है उसकी आवाज बिल्कुल नहीं है और वो 24 साल रियास करता रहे तो वो कहीं पहुंचता नहीं है इसके लिए सबसे बड़ी चीज जो है वो अल्ला की तौफीक है आप बीवी भी है मा भी है सास भी है सब्दी भी है माशाला जी और बानो कुछ से भी है एक राइटर भी है इनको प्राइटराइज करेंगे आप जी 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 सबसे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि मैं बच्चों को ग्राइंड चिल्डन को या अपनी बहूं को नहीं दे सकती जो इतने सारे रोल्स में बढ़ चुका है तो दूसरे आजाता है मां मां भी मैं अच्छी नहीं थी इसलिए अच्छी नहीं थी कि मेरे पास उतना वक्त नहीं था जो एक प्रोफेशनलेस औरत के प जहां वो जाता है उसका मूँ जाता है उस तरफ बच्चा भी इस तरह है जिदर मां जाती उधर ही उसका चेहरा जाता है ताव वक्त के वो अपनी उमर को बलूगत को ना पहुंचे और मैं अपने बचों से भी और अपनी दोहों से भी शर्मिन दास भी आप ठीक नहीं है आपको पसंद नहीं है यह दूसरे लोग बताएंगे यह तू बताएगी यह तू बताएगी के राइटर अच्छी होंके ने वह भी कुछ पता नहीं कुछ घपला ही यह जो मुझे मालूम है कि अब्बु आपके पास क्यों नहीं रह सके कि मुझे पता चला है के वह छेस साल से क्यों भहाने करते रहते हैं खत्में नहीं कुछ लिए झान के लटे हैं यह ऄको कि पास कभी नहीं लोट सकते कोई भी मर्ट आप लैके अदिवे गिव्मियां मौर्ण पढ़ी लिखी ओरत वैसे काफी अजाब होती है मर्द के लिए उस पर अगर वो काबिल इतमान भी नहूं इस फिल्ड में आकर मैं राइटिंग चाहर कर रहे हैं जिन लोगों में ऐसास कम तरी हो मुझ जैसे लोगों में तो वो ये सोचते रहते हैं कि काम तो अभी किया नहीं और घंटी बजगी है जाने की तो आप क्या बनेगा बड़ा काम नहीं हो सका मीजू और मेरा खाले यही बज़ा है कि कसीर मकासिद होना बहुत से काम कर लेना और करना चाहना यह खराबी है दरसल में इस वकत तो ड्रामा तियार होता है तो उसमें शदीद कॉन्फिक्ट के जजबात होते हैं आपके इर्दगिर्द के माहोरियात में इंजस्टिस हो रहा है जो सम्हिमन भी या आ किसी खास इंसान को पीसने की कोशिश हो रही है या फिर बेनसाफी भी नहीं हो रही कुछ भी नहीं हो जा कुछ कोई खराबी नहीं है और आपके इर्दगिर्द के माहौल में एक आदमी चुप हो गया है और उसने कुछ बयान नहीं किया तो उसकी सर्च जो है कि यह ऐसा क बज़े के बाद यह वाक्या पेशाता है कि आपके घर में एक शखस ठेहरावा है, और वो आदमी दीवार के साथ सर लगाकर बैठा है, और आप गुजरती हैं उदर से, यह आपके साथ भी होता होगा, मेरे साथ भी होता है, हर इनसान के साथ, तो यकदम आपको तन्हाई, ख समझ ना सकता हो ये क्यों हो रहा है जानवर समझते हैं आपने कुटे की आँख भी देखी होगी बिली की देखी होगी उसमें वो confusion and panic और एक और चीज़ भी उसमें होती है उदासी ऐसे कई चेहरे मुझे याद आते हैं जब मैं लिखने बैठती हूँ उनकी आँखे मसला अब मुझे तुम्हारी जो आँखे नजर आ रहे हैं ये मुझे फिर भी कभी नजर आएंगी तो ये मुझे आमादा करती है कि मैं उ उसमीजों से फिर मिलूँ वैसे नहीं मिल सकती तो काख़स पर मिलूँ और मैं जानू कि उसके दिल में क्या है वो क्यूं इस तरह सोचती है और कभी कभी अल्ला की मेरबानी से इंसाइट ही चलने लग जाती है कि गालिबन ये श्रक्स इस मुसीबत से गुजर रहा है चलक किसी कमरों में दाखल होते ही लोगों की बॉडी लैंग्विज कुछ बता रही होती है उनकी आंखें बता रही होती है उनके लिबास से पता चलता है तो जब लिखने लगता है कि कुछ भी मौजूद नहीं होता मिजू करते करते एक चेहरा आ जाता है वो खिरकी में आना पड़ता है कि इसका शोहर नहीं है, कि इसकी नौकरी छोट कई है, कि इसका बच्चा बिमार है, कि ये लड़की तीसरी शादी की वारदात से गुजर रही है, क्या इसको इसके महभूब ने छोड़ी, कई सवाल आते जाते हैं, और वोही रस्ता दिखाते हैं, ये ऐसी ह परते रात को, कोई एक जमला आपको स्ट्राइक कर जाता है, जो उस अखबार पे मौजूद नहीं होता, या उस मजमून में मौजूद नहीं होता, जो आप पढ़ रहे हैं, मैंने एक जमला आपको मिसाल के तोर पर बताओं, कि मैंने एक कहानी लिखी थी, उसका पहला जम हैं, आप यकीन कीजिए, मैंने आज तक किसी का ना प्लॉट सुनके, ना कहानी सुनके, सची कहानी नहीं होती हैं, मैं कहानी नहीं लिख सकती, मैं किसी से वाक्यात उधार लेकर, या इर्द गिर्द की माहौलियात से लेकर, कुछ नहीं लिख सकती, किसी का खाका नहीं लि कि यहां से आती है वाकियात की कान्फरिट की कहानियों की में चलती जाती हूं तो आगे मुझे कभी कभी फूल भी मिल जाता तो यह एक कोई आर्टिस्ट अपनी क्रियटिविटी की मतालिक आपको कभी कुछ नहीं बता सकेगा क्यूंकि क्वूल नहीं बता सकता कि उसमें पूछ लिजे गुलाब से पूछ लिजे कोई क्रियेटिव आटिस्ट आपको उस जिन की कहानी नहीं बता सकता जोसके पीछे लगा हुआ जोसे भगाता है करदे आई आम की तेहरीर को धोनी के लिए तुम से गोया हो तमीदी देजो मीरी देज़िए तुम जो चाओ तो सुनो और जो ना चाओ ना सुनो और जो हर्फ करे मुझ से गुरे सांखिर तुम जो चाओ तो कहो और जो ना चाओ ना कहो कहो और जो हर्फ करें झाल झाल